दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। भाई आप लोगों की डिमांड पे वीडियो बना रहा हूँ अपडेट वाली। भाई मैं बहुत दिनों से वीडियो अपडेट वाली नहीं डाल रहा था, मुझे नहीं डालनी थी एक्चुअल में, मैं आपको बता रहा हूँ। बट डिमांड आई है कि भाई एफजेड को लेकर एक वीडियो बनाओ, एफजेड वर्जन फाइव कब तक इंडियन मार्केट में आ सकती है, कंपनी इसमें क्या कुछ नया लेकर आने वाली है। आपका डिमांड था, आपके डिमांड पे दोस्तों मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों नई वाली जो एफजेड आएगी वर्जन फाइव, इस पे हमें क्या क्या अपडेट देखने को मिल सकता है। सो अगर आपको जानना है दोस्तों इन अपडेट्स के बारे में तो ये वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कंपनी इसमें क्या क्या नया अपडेट लेकर आने वाली है। ठीक, तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं दोस्तों अपकमिंग FZS version five के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आया तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेंगे इस बाइक के चेंजेस के बारे में, यानी कि अपडेट्स के बारे में, कंपनी इसमें क्या क्या चेंजेस लेकर आने वाली है। दोस्तों एफजेड में सबसे पहला जो चेंज होगा वो होगा दोस्तों इस बाइक के इंजन में। इंजन में क्या चेंज होगा? इसके पावर में। देखिए आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि एफजेड में जो पावर है वो काफ़ी कम है। अगर आप देखिए कम नहीं है पावर, ये नहीं बोल रहा कि बहुत कम है, देखिए पावर है, लेकिन भाई अगर आप इसे अदर 150 सेगमेंट से कंपेयर करेंगे, जैसे जो हमेशा किया जाता है, तो भाई उनके कंपेयर में इसमें पावर काफ़ी कम है। ठीक है, 12.4 की पीएस पावर है और 13.3 के आसपास का टॉर्क है। तो कंपनी सबसे पहला जो अपडेट देगी दोस्तों वो पावर में देगी। और पावर में ऐसा है कि कंपनी इस बार इसमें मिनिमम 15 पीएस के आसपास का पावर दे सकती है, 15 और साढ़े तेरह बी एच पी यानी कि 13.5 के आसपास का टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। तो पावर एंड जो टॉर्क है दोस्तों वो कंपनी इस बाइक में काफ़ी अच्छी देगी और ये पावर एंड टॉर्क के साथ में दोस्तों इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिल सकती है। तो ये जो अच्छा अपडेट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। ये जो है दोस्तों इस बाइक की पावर में। दोस्तों इसमें जो नेक्स्ट अपडेट होगा वो होगा दोस्तों इस बाइक की लाइटिंग्स में। देखिए अभी आपको इस बाइक में जो लाइट देखने को मिल रही है ऑलरेडी वो लाइट बहुत ज़्यादा अच्छी है, वहाँ पे कोई डाउट नहीं है। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया है। बट दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं कंपनी इसमें चेंजेस लाएगी और इसमें जो लाइट है वो कंपनी नया लाइट देने वाली है। और वो ये है दोस्तों कि इसमें आपको जो है ना फुली एलईडी प्रोजेक्टर लाइट आपको इसमें देखने को मिलेगा। फिलहाल अभी इस बाइक में आपको जो है ना फुली एलईडी लाइट मिलता है, बट कंपनी जो है सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट में इसमें काम करेगी, जिससे इसका लुक भी बेहतर होगा और इसकी लाइटिंग परफॉर्मेंस भी हमें बेहतर देखने को मिलेगी। तो ये भी एक जो नया अपडेट है वो आपको इस बाइक में मिलेगा। दोस्तों जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है इस बाइक में वो होने वाला है इस बाइक के स्पीडोमीटर में। देखिए लास्ट टाइम क्या हुआ था कि कंपनी ने इसका जो स्पीडोमीटर है ना भाई वो एम टी फिफ्टीन वाला उठा के डाल तो दिया था, बट उन्होंने कंपनी ने एक चीज़ मिसिंग कर दी थी। और वो क्या चीज़ थी आप भी जानते हैं, वो चीज़ थी दोस्तों इस बाइक का गियर इंडिकेटर, कंपनी ने गियर इंडिकेटर हटा दिया था। बट दोस्तों इस बार जब वर्जन 5 आएगी तो कंपनी इसमें जो गियर इंडिकेटर है वो भी देने वाली है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। हालांकि हो सकता है कि कंपनी इसके अलावा और भी कुछ अपडेट कर दे स्पीडोमीटर में, बट ये जो गियर इंडिकेटर वाला अपडेट है वो 110% आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। तो ये भी एक नया अपडेट दोस्तों कंपनी आपको इस बाइक में देगी। वही दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन में। अब देखिए आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ दोस्तों, एक टाइम था जब लोग यूएसडी फोक सस्पेंशन जानते भी नहीं थे कि भाई यूएसडी फोक सस्पेंशन होता क्या, लोगों को पता नहीं था। बट आज का टाइम ऐसा ऐसा आ गया है कि भाई यूएसडी फोक सस्पेंशन एक आम बात हो गई है, हर कंपनी है जो यूएसडी फोक सस्पेंशन दे रही है। सो आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा कि पहले दोस्तों N one sixty, N two fifty और अपनी N S two, N S one sixty में आ गया है, तो भाई एफ जेड में भी आपको अब यूएसडी फॉक सस्पेंशन आपको देखने को मिल सकता है। ये भी एक नया अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है इस बाइक की ब्रेकिंग में। देखिए आपको बता दूं भाई, पहले हम जानते थे एबीएस क्या होता है, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम। उसके बाद भाई कंपनियां छोटी छोटी बाइकों में भी एबीएस देना का काम की, सभी में सिंगल चैनल एबीएस हमें देखने को मिला। बट दोस्तों आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं कि अब आपको इस बाइक में dual channel anti lock braking system देखने को मिल सकता है। जी दोस्तों, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि एफजेड में अब आपको डुअल चैनल एंटी लॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी एक नया अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल सकता है, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, जो कि हर कंपनी से अगर इसको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट अपडेट होने वाला है इसकी ग्राफिक्स में। आपको पता है दोस्तों कंपनी अगर आप इतने अपडेट दे रही है तो नया ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है वो भी कंपनी इसमें देगी, और वो ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन कैसे होंगे वो तो आने के बाद ही पता चलने वाला है। बट कंपनी से उम्मीद है कि जो भी graphic and colour option company यहाँ पे इसमें दे वो अच्छे ग्राफिक को लोगों को पसंद आए, और ग्राफिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट रखता है बाइक के लिए कि उसका लुक एंड डिज़ाइन कैसा रहेगा वो ग्राफिक पे ही भाई निर्भर होता है। तो ग्राफिक जो है कंपनी इसमें अच्छा देने वाली है और देगी भी। नेक्स्ट एंड लास्ट अपडेट होने वाला है इसकी टेल लाइट में। देखिए लास्ट टाइम जब कंपनी ने वर्जन 4 लाया था तो कंपनी ने टेल लाइट में कोई चेंजेस नहीं लाया था, लेकिन इस बार दोस्तों कंपनी टेल लाइट में भी काम करेगी और आपको टेल लाइट का जो लुक एंड डिज़ाइन है वो भी आपको थोड़ा नया देखने को मिल सकता है। ये भी भाई मैं आपको कंफर्म अपडेट बता रहा हूँ कि कंफर्म ये अपडेट तो आपको इस बाइक पे देखने को मिलेंगे मिलेंगे। अब देखिए लॉन्च डेट फिलहाल जो है कोई ऑफिशियल लॉन्च डेट तो नहीं आया है यामाहा की तरफ से, बट मेरे हिसाब से दोस्तों इस बाइक को दिवाली मंथ तक भाई इंडियन मार्केट में रिवील किया जा सकता है। वह अगर मैं बात कर लूँ दोस्तों इस बाइक के प्राइस के बारे में तो हाँ थोड़ा ना थोड़ा इसका जो प्राइस है दोस्तों वो भी कंपनी बढ़ाएगी, बहुत ज़्यादा नहीं पर थोड़ा ना थोड़ा प्राइस तो कंपनी इसका बढ़ाने वाली है। बाकी दोस्तों कौन कौन इस बाइक का वेट कर रहा है वो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता सकता है। बहुत जल्द आपको ये बाइक देखने को मिलेगी। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।